Welcome friends, आज हम सेंटेंस में आने वाले सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट के बारे में सीखने जा रहे हैं। एक सेंटेंस यानी वाक्य में दो मुख्य भाग होते हैं, सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट, यानी कर्ता और विधेय। यानी कि एक सेंटेंस जैसे हमने सिंपल लिया है, बिल्कुल राम इज ईटिंग फूड, यहाँ पर राम सब्जेक्ट है और इज ईटिंग फूड, ये जितना भी पार्ट बचा सेंटेंस का वो प्रेडिकेट होता है। सिंपल सी बात है, यानी कर्ता के बाद शेष जितने भी आपके वर्ड्स बचते हैं वे सब प्रेडिकेट का पार्ट होते हैं। और समझ लेते हैं इसकी डेफिनेशन सब्जेक्ट की। A subject is the person और thing that is doing an action, यानी कर्ता कोई व्यक्ति या वस्तु होता है जो कि कार्य को करता है। It is the part of the sentence that names whom और what the sentence is about. यह उस वाक्य का भाग होता है जिसके लिए कि वाक्य बनाया गया है, जो उस वाक्य का मुख्य हिस्सा होता है। Predicate is the part of the sentence that tells something about the subject. और प्रेडिकेट वो होता है जो कि हमें सब्जेक्ट यानी कर्ता के बारे में कुछ बताता है कि कर्ता इसमें क्या कर रहा है। अब हम आगे देखते हैं। ये हमने दो सेंटेंस लिए हैं, असर्टिव यानी सकारात्मक वाक्य हैं। इनमें जनरली जो सब्जेक्ट होता है वो पहले आ जाता है, यानी कि सबसे पहला जो वर्ड होता है वो सब्जेक्ट का ही होता है। जैसे ही ऑलवेज कम्स लेट, यहाँ पर हमें साफ नजर आ रहा है सब्जेक्ट ही है। I have finished my work, मैंने अपना कार्य कर लिया है, यहाँ पर आई सब्जेक्ट है। और आगे देख लेते हैं, यहाँ पर देखिए both Ram and his brother are very intelligent. यहाँ पर हमें दो सब्जेक्ट नजर आ रहे हैं, राम और उसका भाई। आर वेरी इंटेलिजेंट, बहुत बुद्धिमान है। यहाँ आर वेरी इंटेलिजेंट, यहाँ से लेकर यहाँ तक तो प्रेडिकेट है, बाकी ये पूरा जो हमारे पार्ट नजर आ रहा है ये सब्जेक्ट है। क्यों है? क्योंकि यहाँ पर both Ram and his brother दोनों साथ हैं, इसलिए दोनों को ही सब्जेक्ट माना गया है। हेल्पिंग वर्ब भी यहाँ पर प्लूरल की ही दी हुई है, बहुवचन की ही हेल्पिंग वर्ब दी हुई है। और आगे देख लेते हैं, Rahul with his dog met me yesterday. Rahul उसके डॉग के साथ मुझे कल मिला। यहाँ पर राहुल विद हिज डॉग पूरा कंप्लीट सब्जेक्ट है, न कि राहुल ही रहेगा, विद हिज डॉग भी साथ आएगा। और देख लेते हैं, my shirt's colour is red, मेरी शर्ट का रंग लाल है। तो यहाँ पर इज रेड प्रेडिकेट है, बाकी माई शर्ट्स कलर ये सब्जेक्ट है। ऐसा क्यों होता है, इसके लिए हम समझ लेते हैं। कर्ता के साथ आए हुए डिटरमाइनर्स, एडजेक्टिव्स इसके अलावा प्रोनाउंस, पार्टिसिपल्स, आर्टिकल्स या फ्रेज भी कर्ता का ही भाग होते हैं, उन्हें हम अलग नहीं कर सकते हैं। यानी कि इसमें यहाँ पर माई शर्ट्स कलर, यानी कि शर्ट का कलर, रंग, इसको आप अलग नहीं कर सकते। यहाँ पर हम शर्ट से इसको तोड़ नहीं सकते हैं। उसी प्रकार राहुल को अलग नहीं कर सकते हैं विद his dog के साथ में। Rahul with his dog met me yesterday, यहाँ पर विद his dog भी साथ आएगा। ऐसे बोथ राम को अलग नहीं कर सकते हैं, both Ram and his brother साथ आएगा। ये तो ये सकारात्मक वाक्यों में सब्जेक्ट की पहचान करना और प्रेडिकेट की पहचान करना। इसी प्रकार हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस देखते हैं, प्रश्नवाचक वाक्य। इनमें जनरली हेल्पिंग वर्ब के बाद में या डब्ल्यू एच वर्ड के बाद में हमें सब्जेक्ट नजर आता है। जैसे did you see Mohan, यहाँ पर डिड के बाद में हमें यू नजर आ रहा है, ये यू इसका सब्जेक्ट है। What are they doing there, वे वहां क्या कर रहे हैं। यहाँ पर what are के बाद में हमें दे नजर आ रहा है, यही इसका सब्जेक्ट है। वेयर is the house, यहाँ पर ये सब्जेक्ट है। हेज सी गॉन, यहाँ पर सी सब्जेक्ट है। Who are you, यहाँ पर you subject है। और which is my pen, अब हमें यह पहचान करनी है कि सब्जेक्ट शुरू में, बीच में, लास्ट में कहीं भी आ सकता है। तो इसके लिए हमें एक और सब्जेक्ट की परिभाषा देखनी होगी। सब्जेक्ट हमेशा वह व्यक्ति, स्थान या वस्तु होता है जिसके बारे में आप जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं। इसका पता हम who, which, what से कर सकते हैं, यानी who, which, what से प्रश्न करके हम इसका पता कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम इस सेंटेंस में देखिए who are you, यहाँ पर हु से हम पूछ रहे हैं, इंफॉर्मेशन चाह रहे हैं कि आप कौन हैं, तो यहाँ पर यू के बारे में इंफॉर्मेशन चाही गई है, तो यहाँ पर you subject है। जैसे which is my pen, मेरा पेन कौन सा है, यहाँ पर my pen के बारे में इंफॉर्मेशन चाही गई है, तो यहाँ पर my pen इसका सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट कहीं भी आ सकता है, सेंटेंस के स्टार्टिंग में, बीच में, लास्ट में, कहीं भी। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस में what a lovely flower this is, a lovely flower, यहाँ पर पूरा अ लवली फ्लावर ये सब्जेक्ट है। What a beautiful morning this is, a beautiful morning ये सब्जेक्ट है। This is, this is नहीं है, बल्कि अ लवली फ्लावर और अ ब्यूटीफुल मॉर्निंग इसका सब्जेक्ट है।
How clever you are, यहाँ पर you subject है। Oh I don't know about it, यहाँ पर आई सब्जेक्ट है। अब इंपेरेटिव सेंटेंसेस में देख लेते हैं, इनमें हमें वैसे सब्जेक्ट नजर नहीं आता है, लेकिन जो सामने वाला व्यक्ति होता है वो यू होता है, इसलिए सब्जेक्ट नजर न आते हुए भी हम इसका सब्जेक्ट you मानते हैं। जैसे don't go there, वहां मत जाओ, ये किससे कहा? जो हमारे सामने व्यक्ति है यानी यू से। ओपन the door, दरवाजा खोलें, कौन? You. Get out, you. Don't shout, you. यानी कि इनमें हमें सब्जेक्ट नजर नहीं आ रहा है, लेकिन इनका सब्जेक्ट you माना जाता है। आशा है फ्रेंड्स आपको ये प्रयास अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये प्रयास अच्छा लगा हो तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.